अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं अख्तर हुसैन सऊदी अरबिया से बोल रहा हूँ। हमने कुछ लोग से सुना है कि जन्नतुल बकी से मिट्टी ले जाके घर पे रखते हैं और घर वालों से वरासत करते हैं कि हम इंतकाल हो जाएंगे, ये मिट्टी कब्रिस्तान में डाल देना। ये सही है या गलत है, इसका मुझे जवाब चाहिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
ये हमारे भाई हैं जो सवाल ये कर रहे हैं कि कुछ लोग सऊदी अरब से मिट्टी लेकर आते हैं और किसी ख़ास कब्रिस्तान से और ला के अपने रिश्तेदारों को दे देते हैं और ये वसीयत करते हैं कि मेरे मरने के बाद ये मिट्टी मेरे कब्र में डाल देना, तो क्या ऐसा करना दुरुस्त है कि नहीं है? तो देखिए, इस चीज़ की कोई असल नहीं है, नामालूम किसने इसको ईजाद किया है। किताब व सुन्नत की रोशनी में इसकी कोई गुंजाइश नहीं है कि आदमी कहीं की मिट्टी ला के और अपनी कब्र में डालने की वसीयत करे। और उसके साथ ये एतक़ाद भी रहता होगा इन लोगों का कि वहाँ की मिट्टी डालने से कुछ फ़ायदा होगा, शायद अज़ाब वगैरह का मामला। तो ये सब बेकार की बातें हैं। यहाँ पे दो चीज़ मैं आपके सामने वाज़े करूँगा। पहली चीज़ ये कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी ही मशहूर हदीस है, सही बुखारी में, सही मुस्लिम में। अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा उसकी रावियाँ हैं, फरमाती हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन अमिला अमलन लैसा अलैहि अमरुना फ़हुव रद्दुन, कि जिसने भी कोई ऐसा अमल किया जिस पर हमारा हुक्म नहीं, यानी जो हमारे बताए हुए तरीके के मुताबिक नहीं है, फ़हुव रद्दुन, तो रिजेक्टेड है। तो ये हदीस कहती है, ये हदीस बुखारी में भी है, मुस्लिम में भी है, ये हदीस कहती है कि कोई भी अमल अंजाम देने से पहले अल्लाह उसके रसूल की मंजूरी ज़रूरी है, उसके हवाले से अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम का होना ज़रूरी है, वरना वो अमल दुरुस्त नहीं होगा। ये इबादत का मसला है। एक आदमी इंतकाल कर गया, अब उसको कब्र में दफन करना है, ये सारी चीज़ें ऐसी हैं जिसमें हमें किताब व सुन्नत की पाबंदी करनी होगी। इस्लाम ने जो तरीक़ा बताया है तकफ़ीन का, तदफ़ीन का, उस तरीके से हम हट नहीं सकते। तो पहली बात यह कि किताब व सुन्नत में इस अमल का कोई सबूत नहीं है, ये पहली बात ज़हन में रखें। और दूसरी बात यह है कि हो सकता है जो इस तरह का अमल कर रहे हों उनके ज़हन में ये हो कि अगर हम यहाँ की मिट्टी लाएंगे और कब्र में रख देंगे तो हमारा अज़ाब ख़त्म हो जाएगा, हमें जो है कब्र में कोई तकलीफ़ नहीं होगी। तो देखिए, इसमें अपने साथ एक तरह की बदगुमानी भी है। देखिए, हो सकता है अल्लाह ताला से अच्छा गुमान रखना चाहिए, अपने गुनाहों से डरना भी चाहिए और अल्लाह तबारक व तआला से अच्छी उम्मीद रखनी चाहिए। आप क्यों ऐसा फ़ैसला करके बैठे हैं कि कब्र में जाएंगे तो आपको अज़ाब ही होगा। ये कैसे आपने ये फ़ैसला कर लिया कि अज़ाब होना वहाँ पे लाजिम है? आखिर ये मिट्टी क्यों रख रहे हैं? कब्र में जाके क्या तसव्वुर? अगर अज़ाब से बचने का तसव्वुर है तो आपको किसने बता दिया कि आपको अज़ाब होगा? भाई हो सकता है कि आपकी कोई ऐसी नेकी हो जो अल्लाह ताला ने कबूल कर ली हो, आपके सारे गुनाहों को माफ़ कर दिया हो, तो फिर अल्लाह ताला के साथ बदगुमानी क्यों कर रहे हैं? आप खौफ करना चाहिए, सबको अल्लाह से डरना चाहिए, लेकिन साथ में अल्लाह से उम्मीद भी नहीं छोड़ना चाहिए। खौफ रहे अल्लाह से, अपने गुनाहों की पकड़ हो सकती है, और उम्मीद भी रहे कि अल्लाह ताला जन्नत देगा। पहले ही से ये नहीं तय कर लेना चाहिए कि वहाँ अज़ाब ही होगा, फिर उसका बंदोबस्त करना शुरू कर दें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी ही मशहूर हदीस है सही बुखारी में कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्र के पास से गुज़र रहे थे, तो आपने दो कब्रों पर कुछ टहनी गाड़ दिया था। सहाबा कराम ने पूछा कि ऐसा क्यों किया? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन दोनों को अज़ाब हो रहा था, तो ये जो मैंने गाड़ दिया है टहनी, हो सकता है कि इससे इनका अज़ाब हल्का हो जाए। तो देखिए इस हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुछ किया है वो असल में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत है। आपकी शफ़ाअत की वजह से वो अज़ाब हल्का हो गया। तो जब सहाबा कराम ने पूछा कि आपने ऐसा क्यों किया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन दोनों को अज़ाब हो रहा था और कोई बहुत बड़ा गुनाह इन लोगों ने नहीं किया था। एक था पेशाब के छींटों से नहीं बचता था और दूसरा था जो चुगली ग़ीबत किया करता था, इसकी वजह से इन दोनों को अज़ाब हो रहा था। तो ये जो टहनी मैंने गाड़ दी है, तो जब तक ये हरी भरी रहेगी तब तक कि इनके अज़ाब में तख़फ़ीफ़ होगी। इस हदीस में ज़रा इस पहलू पर गौर कीजिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब पता चल गया कि इनको अज़ाब हो रहा है, तो आपने उस अज़ाब की तख़फ़ीफ़ के लिए कुछ किया, यानी वो टहनी वगैरह गाड़ी। तो इससे ये पता चलता है कि जब आप सब को जहाँ नहीं बताया गया, जिस कब्र के बारे में ऐसा कुछ नहीं पता था, उस कब्र के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरह का कोई काम नहीं किया कि टहनी गाड़ दें, कुछ कर दें, जबकि आप सब ने एक जगह किया है, लेकिन दूसरे कब्रों के साथ आप सब ने ऐसा कुछ भी नहीं किया है। तो जब किसी को मालूम ही नहीं कि उसके साथ क्या हो रहा है, तो ऐसा हम क्यों कर सकते हैं? हालांकि इसका कोई तो बुनियादी नहीं है, यानी ये मिट्टी वगैरह रखने की कोई बुनियादी नहीं है। और ये जो अल्लाह के नबी ने दरख्त का एक टुकड़ा गाड़ा था, तो वो असल में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ख़ास है, यानी दूसरा कोई ऐसा कर भी नहीं सकता, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया गया था कि उनको अज़ाब हो रहा है और नबी के अलावा किसी और पर वही नहीं आती, यानी कोई ये जान ही नहीं सकता कि उसको अज़ाब हो रहा है, इसलिए हम उस तरह का कोई काम नहीं कर सकते हैं। बाकी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो सिखाया है कि एक आदमी फ़ौत हो जाए तो आप उसके लिए दुआ करें, तो हम दुआ कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा दुआ करें, और जो दूसरे काम हैं उसको फ़ायदा पहुंचाने के लिए हम कर सकते हैं, लेकिन ये नहीं कर सकते क्योंकि इसका कोई सबूत नहीं है, कुरान और हदीस में ऐसी कोई तालीम नहीं है। ख़ुलासा ये है कि जो लोग ये अमल कर रहे हैं बेबुनियाद अमल है, उनको ऐसा अमल नहीं करना चाहिए। और एक आखिरी बात कि अगर किसी ने नादानी में वहाँ की मिट्टी वगैरह ला के अपने रिश्तेदारों को दे दिया और ये वसीयत कर दिया कि मेरे मरने के बाद उसमें डाल देना, तो बाद में उसके रिश्तेदारों को पता चले ये सब गलत है तो उनको नहीं करना चाहिए। अगर एक आदमी जायज़ वसीयत करे तो उसकी वसीयत पर अमल होगा, लेकिन नाजायज़ वसीयत करके चला जाए तो उसकी वसीयत पर अमल करने की कोई ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल उस पर अमल नहीं करेंगे। तो ये जवाब था आपके सवाल का, उम्मीद है कि आपको जवाब मिल गया होगा।
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें। iPlus TV को जरूर डोनेट करें।